ये मंदिर बोल नहीं सकता लेकिन बया कर रहा है प्राचीन भारत के गौरवगाथा मंदिर की दिवारें खामोश हैं लेकिन उन पर उकेरी गई ये तस्वीरे गवाहें उस काल के गहरे ग्यान की जिसे देखकर आज का विज्ञान भी मौन हो जाता है ये पूरा मंदिर सेंट स्टोन से बनाया गया है आखिर कैसे बनी होंगी ये दिवारें इन दिवारों पर कैसे उकेरी गई होंगी ये तस्वीरें उन लोगों ने उस ग्यान का कैसे अरजन किया होगा जिसे देखकर आधुने ग्यान भी हैरान है मंदिर के नीचे क्यों बनाई गई सुरंग सवाल कई हैं लेकिन जवाब किसी के पास नहीं है इस मंदिर के आधार पर ही कांचिपुरम में दूसरे मंदिर पूरे दक्षिन भारत में दूसरे मंदिरों का डिजाइन इस मंदिर के आधार पर बनाया गया आज हम आपको ले चलेंगे तमिलाडू के सद्यों पुराने शहर कांचीपुरम जहांके पथर गवाही देते हैं कि सद्यों पहले ये शहर कितना खूपसूरत रहा होगा जिसकी खूपसूरती बढ़ाते थे ये मंदिर कांचीपुरम को मंदिरों का शहर भी कहा जाता है जहां एक अमबरेश्वर मंदिर, कामाक्षी अम्मन मंदिर, देवराज स्वामी मंदिर, सबसे रहस्यमय और अध्भुत कैलाशनाथ मंदिर भगवान शिव को समर्पित लाल बल्वा पत्थर से बना ये मंदिर जितना खास है उतना ही रहस्यमय है इस मंदिर को रहस्यमय बनाती है वो सुरंग जिससे पार करना आसान नहीं है इस मंदिर के नीचे एक सीक्रेट टनल है उस टनल में जब कभी राजाओं की लडाई होती थी क्योंकि पल्लव शास्यकों ने इसे बनाया है या युद्ध के दौरान राजाओं को छुपना होता था तो वो इसी मंदिर में पहुँचके उन सीक्रेट टनल से अपने आपको बचा लेते थे आगे हम आपको उस रहस्यमय गुफा के बारे में बताएंगे लेकिन उससे पहले इस मंदिर को जान लीजिए जिसकी वास्तुकला हैरानी नहीं करती बलकि यहां बनाई गई मूर्तियां उस काल की तखनीक को लेकर कौतू हल भी पैदा करती है कि मामुली उपकर्णों से ऐसी आकरती कैसे बनाई गई होगी है यह नैचरल करत री नैचरल कर जा बीजटेबल फुरुट का जूस्त पत्त को इसको मिला कर गई पेंट कि यह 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 का ज़ार चार्सोंभरेश अभी यह टो टोटल यह उचारो साइड में टोर्टनल टोर्टनल्ट्यूटिए अभी प्ति-इटेशन भी यह एटेश आपको यहां याद दिला दें कि कैलाशनाथ मंदिर माराष्ट के एलोरा में बने कैलाश मंदिर की भी याद दिलाती है इन दोनों की अपनी अलग-अलग खासियत है लेकिन जो एक बड़ी समानता है वो यह है कि दोनों ही मंदिर भगवान शिव को समर्पित है कांचिपुरम के कैलाशनाथ मंदिर को भारत का पहला धाचागत मंदिर माना जाता है यह जो मंदिर है यह सभी रूपों में कंप्लीट है क्योंकि इसके अंदर सारे पार्ट्स है गर्भाग्रे है, अंतराले है, मंडप है, जो मुख्यद्वार है, वो है और गोपुरम है इससे एक बड़े मंदिरों के अवशेश मिलते हैं, फिर कैलाशनाथ मंदिर ही धाचागत मंदिर क्यों है? दरसल पहले के मंदिर या तो लकडी से बनाए जाते थे, या फिर गुफाओं और पत्थरों की चटानों से बने होते थे, लेकिन कैलाशनाथ मंदिर उनसे बिलकुल अलग था, इसमें नकाशी की काम पर विशेश जोर दिया गया, इसलिए इस मंदिर को पहला धाचागत मं मंदिर माना गया, यह जो मंदिर बना, यह एक ट्रेंट सेटर बना, क्योंकि यह चट्टानों के एक बोल्डर के उपर बना था, यह वास्तु किन पहारी को काटकर इसे बनाया नहीं गया था, इस मंदिर की वास्तु कला, दुनिया की बहतरीन वास्तु कलाओं में से एक है, इसकी डिजाइन में द्रविण स्थापत्य कला का इस्तेमाल किया गया है, यहां आपको बता दें कि द्रविण शैली, दक्षल भारतिय हिंदू स्थापत्य कला की तीन शैलियों में से एक है, वहीं इस मंदिर की नीव ग्रेनाइट पत्थरों से बनाई गई है यही कारण है कि आज सेक्लों साल बाद भी ये मंदिर जियों कत्यों खड़ा है इतना ही नहीं मंदिर की बाहरी दिवारों को बनाने के लिए बलुवा पत्थर का इस्तमाल किया गया है जिस पर बनी नकाशियां, कैलाशनात मंदर की सुन्दरता में चार चान लगाती हैं अंदर राजा बैठ के पूजा करते थे और 58 इन मंडबों में रिशी मुनी बैठ कर उनके लिए पूजा करते थे यहां देवी पारवती और शिव की नरत्य प्रतियोगिता को चित्र के माध्यम से दर्शाया गया है माता पारवती की हस्ती प्रतिमा से इस मंदिर की भव्यता और बढ़ जाती है आपको जानकर हैरानी होगी कि इस मंदिर के आसपास करीब पचास छोटे बड़े मंदिर हैं जिनमें हिंदू देवी देवता विराजमान है इस मंदिर की रहसिमई खूपसूर्ती की गहराई में उतरने से पहले आपको इसके निर्मान काल के बारे में बता देते हैं इस मंदिर का निर्मान 640 से 730 इसवी के बीच पल्लववंश के शासनकाल के दौरान हुआ राजा राजसिम्भा ने अपनी पतनी के कहने पर इसे बनवाया था उनके बाद उनके बेटे महिंदर सिंग बर्मन्त रितिये ने मंदिर के निर्मान को आगे बढ़ाया अलगी इस बात के ठीक ठीक जानकारी नहीं है कि ये मंदिर पूरी तरद से तयार कब हुआ अलग-अलग विद्वानों के अलग-अलग राय है इस मंदिर के निर्मान में वास्तु का विशेश ध्यान रखा गया टेंपल में एक बहुत खास बात यह है कि जो इसका बेस है वो ग्रेणाईट का बना है ग्रेणाईट एक भारी पत्थर होता है है और वो बहुत बड़ा वजन ले सटा है और ये क्योंकि बेस को वजन जारा लेना होता है और जो इसके उपर पूरा स्ट्रक्चर बना हुआ है, जहाँ पे मूर्तियां सापेत हैं, मंदिश सापेत हैं, वो स्टैंस्टोन के बने हुए हैं स्टैंस्टोन हलका होता है, उसका वजन कम होता है और इस वज़े से ये बालू जैसा पत्थर होता है, हलका होता है और नीचे का जो पत्थर है वो ग्रिनाइट का सले रखा गया है। दरसल पल्लब शासनकाल के दोरान राजा अपनी शक्ति का परिचे इन मंदिरों से ही देते थे। हम ऐसे मंदिरों के निर्मान की कलपना भी नहीं कर सकते हैं। और शासनादर बोद पराना टंपल यह को जार सारसो वर्ष का टंपल इसको पर यह यह सबसा पहले गागंजिवरे सिथी कंदर बना वाद्वाव टिपल्फु सबसे पहले बना वादे आप्यावांस के आसपास साड़े एर गेंगा गासे मिकल कmit का मूति शिवा Ka trick है में अर्जगह पि पूजय क्या अधश है और ये योडा प्लेस्ट ऐह तArthur पल्लेस्ट पहला है योगा क्या टो से सद्श會ा फिर्फिति काhou आप्योगा एक से बेस न्यॉ Tu शिव मंदिर होनी की वज़े से कैलाशनाथ में महादेव की धेरो मूर्थियां मिल जाएंगी लेकिन यहाँ जो सबसे ज्यादा आकर्शित करता है वो है काले ग्रिनाइट पत्थर के बने सोला शिवलिंग जिनकी शिवरात्री के मौके पर खास पूजा अर्चना होती है चलिए अब आपको ले चलते हैं इस मंदिर के सबसे रहस्यमई हिस्से की और जिसके बारे में कहा जाता है कि यह सुरंग जिसे उस काल के राजाओं ने खुद को सुरक्षित रखने के लिए बनाया था अलगी सुरंग की एक और बात प्रचलित है वो ये कि वास्तों में यहां कोई सुरंग नहीं बलकि एक गुफा है जिसे पार करने वालों को जीवन मरन से मुक्ति मिल जाती है यहां ये भी कहते हैं कि एक रहस्यमई टनल है उसका क्या अधार था इसलिए हम चोटा उमर में कोई भी गल्ती किया हुओ उसका अंदर जाकर आएगा तो वो गल्ती माप हो जाता है ऐसा होता है कि नहीं ये बैस का विशह है लेकिन इस जगह पर आने वाले लोगों के लिए आकर्शन का केंद्र ये जरूर होता है कांची पुरम को मंदिरों का शहर कहते हैं हर मंदिर की अपनी खास्यत है और अपनी कहानी होती है जो कि साथवी आठवी सदी से जुड़ी होती है एक अमबेश्वर जो मंदिर है इसकी खास बात यह है कि यह जो पांच भूत स्थल है जो भगवान शिव से असोसियेटेड है उनमें से एक पर यह डेडिकेटेड है दक्षल भारत के तमाम मंदिरों की तरह कांची पुरम का एक अमबेश्वर मंदिर अपने अंदर धेरो रहस्य और खूपसूर्ती समेटे हुए है लेकिन जो लोग इस मंदिर को जानते हैं उनको सबसे ज़्यादा आकर्शित करता है यहां इस्थित एक आम का पेड़ आप सोच रहे होंगे कि आम का पेड़ आकर्शन का केंदर कैसे अमोमन एक आम के पेड़ की ओसत ऊमर 200 से 300 साल होती है लेकिन बताया जाता है कि मंदिर के प्रांगण में लगे इस पेड़ की उमर 3500 साल है यानी एक सामानी आम के पेड़ से 10 गुना से भी ज्यादा कहते हैं इस पेड के नीचे माता पार्वती ने भगवान शिव को पाने के लिए घोर तब किया था तब भगवान शिव इसी आम के व्रक्ष में प्रकट हुए थे इसलिए इस जगा का नाम एक अमबेश्वर यानि आम के व्रक्ष का देवता पड़ा और यहां पर एक आम का पेड़ के बारे में बोला जाता है जिसको हम स्थल विक्षम बोलते हैं और ऐसा कहा जाता है कि यह जो आम का पेड़ है यह लगवत तीन हजार साल पुराना है कि 1000 साल पुराना मतलब जो प्रत्वीर पे सबसे पुराने पेड मौजूद है उन में से शायद ये एक पेड है इस पेड से जुड़ी कहानी में कितनी सचाई है इस पर तो हम दावा नहीं करते हैं लेकिन हाँ इस पेड की कुछ ऐसी बातें जरूर हैं जो लोगों को अपनी और खीचती है आस्था ऐसी चीज है जो मौन खड़े पेड में भी भगवान देखने लगती है खेर आगे बढ़ते हैं और जरा इस मंदिर की भव्यता पर नज़र डालते हैं चालीस एकड़ में फेले इस मंदिर की उचाई ग्यारा मंजिल इमारत जित्ती हैं यानि द्रविण स्थापत्य शैली में निर्मित उचे मंदिरों में एक है इस मंदिर की भव्यता का अंदाजा इसी से लगा सकते हैं कि मंदिर के मुख्य द्वार की उचाई 69 मीटर है जिसे कृष्ण देवराय ने बनवाया था इस मंदिर में पत्थर के करीब एक हजार खंबे हैं जिन पर की गई नकाशी इस मंदिर की खूपसूर्ती में चार चान लगा देती हैं मंदिर की भीतरी दिवारों के साथ एक हजार आठ शिवलिंग स्थापित किये गए हैं जो शिवलिंग है इन में से 19, 20 और 21 तारीक को जो फागुन महिने की 19, 20, 21 तारीक होती है उस दिन इन पर जो सूर की रोशनी है वो सीधी पढ़ती है इस वज़े से सिर्क उनी तीन दिन पढ़ती है जिस वज़े से वो चमाख उठते हैं और उनी तीन दिन यहाँ पर जो सबसे बड़ी पूजा अर्चना करी जाती है जो यहाँ का फेस्टिबल होता है वो बनाया जाता है इस मंदिर में भगवान शिव की मूर्ती है लेकिन मा पार्वती की कोई प्रतिमा नहीं है क्योंकि इसी जगा से कुछ दूरी पर इस्तित कामाक्षी मंदिर उनका प्रतिनिधित्व करता है काचीपुरम के सारे मंदिर देखने में एक जैसे लगते हैं क्योंकि इन सभी मंदिरों में द्रविण शैली की जलक मिलती है और ज्यादातर मंदिर पल्लव काल के दौरान बनाये गए थे सवाल उठता है कि ऐसा क्यों एक ही राजवंश के शासन के काल के दौरान एक ही जगा इतने सारे मंदिर क्यों बनवाए गए होंगे अलगी अलग-अलग इतिहासकारों की इस पर अलग-अलग राय है लेकिन जो एक बात साफ है वो ये की मंदर भले ही एक से दिखें लेकिन अपने अंदर ये गहरे रहस्य समेटे हुए है और हर मंदर में अपनी खास बात होती है जो उसे दूसरे मंदरों से अलग करती है अब तक हमने जिन मंदरों की बात की यानि कैलाशनात मंदर, एक अमबेश्वर मंदर और कामाक्षी अमन मंदर ये तीनों ही मंदर अगवान शिप को समर्पित है लेकिन अपनी खास विशिष्टा की वज़े से इनकी अलग-अलग पहचान है जो आने वाले लोगों को अपनी और आकर्शित करती है यहाँ कांचीपुरम की एक और एतिहासिक धरोहर का जिक्र करना जरूरी है वो है देवराज स्वामी मंदर देवराज स्वामी मंदर भगवान शिप को नहीं बलकी भगवान विश्णू को समर्पित है जैसा कि हमने पहले ही बताया पल्लब शासनकाल के दोरान समाज शैफ और वैश्णू में बटा हुआ था इसलिए ज्यादातर मंदर भगवान शिप और विश्णू के ही मिलते हैं देवराज स्वामी मंदर को एक पत्थर को काट कर बनाया गया था इस मंदर की विशाल संरचना को देखकर आज का विज्ञान उस काल की तकनी को सलाम करने को मचबूर है प्राचीन काल के मंदर महज पूजा इस्थल नहीं होते थे बल्कि ये वो स्थान होता था जहां से शासन विवस्था भी संचालित होती थी सदियों से खड़े उन निर्माणों के अवशेश ना सिर्फ उस काल की भव्यता की गवाही देते हैं बल्कि ये भी बया करते हैं कि आखिर प्राचीन भारत को विश्व गुरु क्यों कहा जाता था प्राचीन भारत करते हैं